नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ। आज के इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं d'link n300 को कैसे आप इंस्टॉल करते हैं और उसको कैसे configure करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो ये अपना d'link का राउटर है, इसमें वारंटी कार्ड और इसका जो इंस्टॉलेशन गाइड वगैरह सारी चीज़ दी गई हैं। और इसके साथ आपको इसका स्टैंड रखने के लिए दिया गया स्टैंड है और आपको एडाप्टर साथ में मिल जाएगा, ये एडाप्टर है। उसके बाद ये अपने जो एंटीने हैं और पैच कॉर्ड साथ में और अपना राउटर। तो राउटर को हमें पावर लगानी है और लैन केबल लगा के अपने पीसी में कनेक्ट कर देना, एंटीने भी लगा देना है। सो दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो कनेक्शन हमारा हो गया प्रॉपर और इसको हमने ऑन कर दिया है। ये देखिए लाइट जल गई और कनेक्टेड भी दिखा रहा है। और हम अपने पीसी पे जाएंगे। पीसी पे आप तो पिंग करा लेंगे, जो बाय डिफ़ॉल्ट इसकी आईपी ज़ीरो डॉट फिफ्टी के सीरीज़ में है। नहीं तो अगर पिंग नहीं हो रही तो ईथरनेट पे जा करके आप यहाँ पर आईपी असाइन कर लेंगे। Properties and protocol version, properties में जाके यहाँ पे हम ज़ीरो की सीरीज़ में अपनी आईपी असाइन कर लेंगे। ज़ीरो डॉट कुछ भी आप डाल सकते हैं। और यहाँ पे सबनेट मास्क एंड गेटवे, उसके बाद आप ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आप देखेंगे तो इसको भी आप क्लोज कर देंगे, सारी चीज़ें। ये पिंग हो रहा अपना, इसको कट कर देंगे और हम इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करेंगे। और यहाँ पे जो हमारी राउटर की बाय डिफ़ॉल्ट आईपी होती है उसको यहाँ पे डालेंगे one ninety two dot one six eight dot zero dot fifty और एंटर करते ही आप देखिए तो ये अपना राउटर ऐसे कुछ खुलेगा। नेक्स्ट कर देंगे तो आपको जो एक्सेस पॉइंट या wireless रिपीटर जो भी बनाना है तो आप यहाँ से बना सकते हैं। तो हमें एक्सेस पॉइंट बनाना है, वायर लगा करके राउटर से वायर जाएगा अपने स्विच में। और यहाँ पे जो S S I D name होता है, जिस नाम से आपका वाईफाई लिख कर आएगा, तो यहाँ पे हम नाम डाल सकते हैं, जो भी आप नाम चाहें नाम यहाँ डाल देंगे। और नाम डालने के बाद यहाँ पे वाईफाई पासवर्ड जो चाहें तो आप क्रिएट कर सकते हैं, एट से लेके सिक्सटी थ्री करेक्टर्स।
इसको हम कॉपी कर लेंगे क्योंकि काफ़ी Routers उनको configure करना है इसको, और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद सेव कर देंगे और यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अगर आप लैन केबल नेट जिसमें आ रहा हो लैन केबल आप अपने राउटर में लगाएंगे तो राउटर से आपको नेट वाईफाई के थ्रू आपको मिल जाएगा। I hope कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। सो दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।